अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, my name is Saad Zubair Vora. Today I am going to discuss about how to calculate net present value, return on investment and payback. ये तीनों चीजें हम निकालेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि डिस्काउंट फैक्टर कैसे निकाला जाता है। ये start of the year investment हो रही है वन थाउजेंड डॉलर की, जो कि मैंने नेगेटिव में ले लिया है, जो कि अनडिस्काउंटेड कैश फ्लोज हैं और कुछ इनफ्लोज हैं जो ईयर वन, ईयर टू और ईयर थ्री में आएंगे। तो स्टार्ट ऑफ द ईयर है तो हमने ईयर जीरो से स्टार्ट किया और डिस्काउंट फैक्टर का फॉर्मूला क्या होता है वो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि one divided by one plus R bracket close N. R जो है वो डिस्काउंटिंग रेट है जो हमारे पास ट्वेल्व परसेंट मौजूद है और एन जो है वो is the number of periods in discounting. तो हम यहाँ पे डिस्काउंट फैक्टर निकाल लेते हैं, one divided by bracket open one plus discount rate, उसको हम एफ फोर से लॉक कर देते हैं, ब्रैकेट क्लोज कर देते हैं और शिफ्ट एफ सिक्स प्रेस करेंगे। शिफ्ट अगर आप प्रेस करके सिक्स दबाएंगे तो वो पावर बाय का साइन आ जाएगा और देन उसके बाद आप नंबर ऑफ ईयर्स पे क्लिक करें और इसी फॉर्मूले को आगे ड्रैग कर दें। अच्छा, अब हमारे पास प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है, डिस्काउंट फैक्टर हमने निकाल लिया है, तो प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकलेगी कि डिस्काउंट अनडिस्काउंटेड कैश फ्लो को आप मल्टीप्लाई कर देंगे डिस्काउंट फैक्टर से ताकि प्रेजेंट वैल्यू आ जाए। इसको आपने कॉपी किया, आगे पेस्ट कर दिया। पहले साल आउटफ्लो है, आउटफ्लो है, बाकी सालों में इनफ्लोज आ रहे हैं। अच्छा, नेट प्रेजेंट वैल्यू जो है वो आ, कैसे निकालेंगे कि हम इन चारों का सम कर देंगे। तो ये मैंने इन सब का सम कर दिया, ये नेट प्रेजेंट वैल्यू आ गई टू टेन, ठीक है। और Return on Investment कैसे निकालेंगे कि आपकी जो नेट प्रेजेंट वैल्यू थी इसको आप डिवाइड कर दें इन्वेस्टमेंट से, तो इन्वेस्टमेंट कितनी थी वन थाउजेंड, तो ट्वेंटी वन परसेंट आपको Return on Investment मिल रहा है। पे बैक कब मिल रहा है अगर आप गौर करें तो ये दो अमाउंट्स मिला के कितना बन रहा है एट डबल फाइव। तो इसका मतलब दूसरे या तीस, पहले या दूसरे ईयर में हमारी इन्वेस्टमेंट रिकवर नहीं हो रही, हमारी जो इन्वेस्टमेंट रिकवर हो रही है वो थर्ड ईयर में जाकर हो रही है, ठीक है। तो हम यहाँ पर इसको थर्ड ईयर हमारा पे बैक होगा। Return on Invest, ये पे बैक क्या है कि बेसिकली आपकी इन्वेस्टमेंट कितने सालों में जाके रिकवर हो रही है। I hope you have enjoyed this video. Kindly do share with your friends and colleague. Thank you very much. Allah Hafiz.